Sycon या स्काइफा, सबसे पहले वर्गीकरण देखते हैं। इसका संघ है पोरीफेरा, वर्ग है इसका कैलकेरिया, इसका गण है हेटेरोसिला और इसका वंश जो है Sycon और इसकी जाति जो है जिलेटिनसम या फिर एलिगेंस। आवास एवं स्वभाव, हैबिट एंड हैबिटेट। यह एक समुद्री जल जंतु है जो एकल या निवाई अवस्था में पाया जाता है। यह उथले जल में पाया जाता है तथा स्थानबद्ध होता है। यह किसी आधार, किसी चट्टान आदि से चिपकी हुई अवस्था में पाया जाता है। यह एक फिल्टर फीडर जंतु है जो भोजन के रूप में प्लैंकटॉन्स, प्रोटोजोन्स, ऑर्गेनिक पार्टिकल्स तथा छोटे-छोटे जीव आदि को ग्रहण करता है। बाह्य संरचना, Sycon एकल या निवाई अवस्था में पाया जाता है जो किसी आधार से चिपकी हुई अवस्था में पाया जाता है। इसकी आकृति कलशनुमा होती है, इसलिए इसे कलश स्पंज भी कहते हैं। यह हल्के भूरे या धूसर रंग का होता है। इसकी लंबाई एक से तीन सेंटीमीटर होती है। इसमें एरिय सममिति पाई जाती है। इसके स्वतंत्र सिरे पर एक छिद्र पाया जाता है जिसे ओस्कुलम कहते हैं। यह छिद्र एकाक्षीय कंटिकाओं द्वारा घिरा रहता है। ये कंटिकाएं एक झालर नुमा रचना का निर्माण करती है जिसे ओस्कुलम झालर कहते हैं। यह झालर छोटे जीवों को अंदर आने से रोकती है। इसके शरीर पर अनेक छोटे-छोटे रंध्र पाए जाते हैं, छिद्र पाए जाते हैं, जिनको ऑस्टिया कहते हैं। इन्हीं ऑस्टिया की सहायता से जलधारा भीतर प्रवेश करती है, इसलिए इनको अंतर्वाही रंध्र भी कहते हैं तथा इन्हीं के द्वारा जल स्पंजोसील में प्रवेश करता है। आंतरिक संरचना, आंतरिक संरचना में नाल तंत्र देखते हैं। Sycon में Sycon प्रकार का नाल तंत्र पाया जाता है जिसका निर्माण देहभित्ति के अंतर्वलन एवं बहिर्वलन के कारण होता है। नाल तंत्र में निम्न अवयव पाए जाते हैं। Number one ostia, number two अंतर्वाही नाल, नंबर तीन प्रोसोपाइल, नंबर चार एरिय नाल, नंबर पांच एपोपाइल, नंबर छह स्पंजोसील और सातवां पॉइंट है इसमें ओस्कुलम। जैसा कि आप लोग चित्र में डिटेल से इसमें देखेंगे और इसमें जलधारा मार्ग भी आपको जो चित्र दिखाई दे रहा है इसमें बना रखा है। सबसे पहले ओस्टिया। Sycon के शरीर पर अनेक रंध्र पाए जाते हैं जिनको ओस्टिया कहते हैं। इन्हीं से होकर जल भीतर प्रवेश करता है, इसलिए इनको चर्मीय रंध्र भी कहते हैं, डर्मल पोर्स भी कहते हैं। ये अंतर्वाही नालों में खुलते हैं और इनमें मायोसाइट्स कोशिकाएं पाई जाती है जो इनको घेरे रहती है और इनके व्यास को कम ज्यादा करती है। अंतर्वाही नाल, ये देह भित्ति के भीतर की ओर धंसने से बनती है, अर्थात देह भित्ति के भीतर की ओर धंसने से अंतर्वाही नालों का निर्माण होता है। ये नालें आस्टिया द्वारा बाहर की ओर खुलती है, लेकिन भीतर की ओर से बंद रहती है। ये नालें प्रोसोपाइल द्वारा एरिया नालों में खुलती है। अंतर्वाही नालों में पिनेकोसाइट्स का स्तर पाया जाता है। तीसरा पॉइंट प्रोसोपाइल। इन छिद्रों के द्वारा अंतर्वाही नालें एरिया नालों में खुलती है तथा इन द्वारों में पोरोसाइट्स कोशिकाएँ उपस्थित रहती है। चौथा पॉइंट है एरिया नालें। यह देहभित्ति के बहिर्वलन अर्थात आउटफोल्डिंग से बनती है। इनके भीतर कोइनोडर्म का स्तर पाया जाता है तथा इनमें कोइनोसाइट्स उपस्थित रहती है, कीप कोशिकाएँ उपस्थित रहती है, जिसके कारण ये नालें कसाबित होती है, फ्लैजिलेटेड होती है। ये नालें अंतर्वाही नालों के एकांतरित क्रम में पाई जाती है, अल्टरनेट मैनर में पाई जाती है। ये बाहर की तरफ से बंद है और अंदर की तरफ से स्पंजोसील में खुलती है। एपोपाइल, एरिय नालें एपोपाइल द्वारा स्पंजोसील में खुलती है। इनको आंतरिक ओस्टिया भी कहते हैं, इंटरनल ओस्टिया भी कहते हैं, और इनको भी मायोसाइट्स घेरे रहती है, जो इनके व्यास का निर्धारण करती है, उसको कम और ज़्यादा करने का काम करती है। स्पंजोसील Sycon1 के मध्य में एक गुहा पाई जाती है जिसे स्पंजोसील कहते हैं। इसमें सभी एरिय नालें खुलती है। ओस्कुलम, यह शीर्षस्थ रंध्र है, जैसा कि आपको चित्र में दिखाई दे रहा है, जिसके द्वारा स्पंजोसील बाहर की ओर खुलती है। ओस्कुलम के व्यास को नियंत्रित करने के लिए इसे घेरे हुए एक अवरोधनी पाई जाती है, स्फिंक्टर पाई जाती है, जो मायोसाइट्स की बनी होती है। ओस्कुलम को घेरे हुए एक झालर भी पाई जाती है, जिसे ओस्कुलम झालर कहते हैं। जलधारा मार्ग आपको इस चित्र में भी दिखाई दे रहा है। सबसे पहले ओस्टिया है, उसके बाद में इनकरेंट केनाल अर्थात अंतर्वाही नाल, उसके बाद प्रोसोपाइल, उसके बाद में एरिया नाल अर्थात रेडियल केनाल, उसके बाद में एपोपाइल, और एपोपाइल से जल स्पंजोसील में आएगा, स्पंजोसील से ओस्कुलम, ओस्कुलम के द्वारा शरीर से बाहर निकल जाए। नाल तंत्र का महत्व, अंतर्वाही जलधारा शरीर को पोषक प्रदान करती है। नाल तंत्र श्वसन में सहायक है। अंतर्वाही जल से ऑक्सीजन ग्रहण कर ली जाती है तथा बाहर जाते हुए जल में CO2 त्याग दी जाती है। नाल तंत्र उत्सर्जन में सहायक है। बाहर जाती जलधारा के साथ अमोनिया को त्याग दिया जाता है।
बाहर जाते जल में अपशिष्ट पदार्थों का त्याग कर दिया जाता है। नाल तंत्र जनन एवं जंतु के वितरण में भी सहायक होता है। उसके बाद में है कोशिकीय संगठन। स्पंजों में ऊतकों का निर्माण नहीं होता है, लेकिन विभिन्न कार्यों को संपादित करने के लिए, पूरा करने के लिए कोशिकाएं विभेदित होती है। स्पंजों की देह भित्ति में दो परतें पाई जाती है, बाहर की ओर पिनेकोडर्म और भीतर की ओर कोइनोडर्म, और इन दोनों स्तरों के बीच मेसेनकाइम उपस्थित रहती है। पहले चर्चा करेंगे पिनेकोडर्म। यह देहभित्ति की बाहरी परत है जो पिनेकोडर्म कहलाती है और इसमें पाई जाने वाली कोशिकाओं को पिनेकोसाइट्स कहते हैं। ये कोशिकाएं चित्र में आपको संख्या ए पर दिखाई दे रही है। ये कोशिकाएं पतली, चपटी एवं बहुभुजी होती है। ये कोशिकाएं अत्यधिक कुंचनशील होती है। अंतर्वाही नालों के स्तर में पाई जाने वाली कुछ पिनेकोसाइट्स रूपांतरित होकर पोरोसाइट्स का भी निर्माण करती हैं। पोरोसाइट्स कोशिकाओं के मध्य में अंतःकोशिकीय नाल उपस्थित रहती है, जिसे प्रोसोपाइल भी कहते हैं, और इसी की सहायता से अंतर्वाही नालें एरिय नालों में खुलती हैं। ओस्टिया, ओस्कुलम एवं एपोपाइल को घेरे हुए पाई जाने वाली पिनेकोसाइट्स रूपांतरित होकर मायोसाइट्स का निर्माण करती है और मायोसाइट्स कोशिकाएं पेशियों के समान कुंचनशील होती है तथा ये इन रंध्रों के व्यास को घटाने बढ़ाने का कार्य करती है। उसके बाद में कोइनोडर्म, Sycon1 में कोइनोडर्म एरिया नालों में पाई जाती हैं। इनमें विशेष प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती हैं जिनको कोइनोसाइट्स कहते हैं या कीप कोशिकाएं कहते हैं या कोलर कोशिकाएं कहते हैं। ये कोशिकाएं गोल या अंडाकार होती है। इनका आधार भाग मेसेनकाइम से जुड़ा रहता है तथा स्वतंत्र कसाबित भाग एरिय नाल की ओर पाया जाता है। प्रत्येक कोशिका में एक केंद्रक पाया जाता है, एक या दो संकुचनशील धानियां पाई जाती है। आधार कणिका से एक लंबा कसाब उद्गमित होता है। केंद्रक के पास में ब्लेफेरोप्लास्ट पाया जाता है तथा ब्लेफेरोप्लास्ट एवं आधार कणिका के बीच राइजोप्लास्ट भी पाया जाता है। कोशिका द्रव्य में अनेक खाद्य धानियां पाई जाती है, फूड वैक्यूल्स पाई जाती है और कसाब को, कसाब के आधारी भाग को घेरे हुए कोलर भी पाई जाती है। कोइनोसाइट्स द्वारा खाद्य पदार्थों का अंतर्ग्रहण किया जाता है तथा कसाबों द्वारा जल धारा मार्ग बनाए रखने का कार्य भी किया जाता है। उसके बाद में मेसेनकाइम, पिनेकोडर्म तथा कोइनोडर्म के बीच जिलेटिनस परत मेसेनकाइम उपस्थित रहती है।
जिसमें कंटिकाएं एवं कोशिकाएं पाई जाती है। इसमें निम्न प्रकार की अमीबीय कोशिकाएं पाई जाती है। कौन कौन सी कोशिकाएं? नंबर वन आर्कियोसाइट्स, ये अविभेदित अमीबीय कोशिकाएं हैं जिनमें एक कुंद कूटपाद पाया जाता है। इनमें एक केंद्रक पाया जाता है। ये कोशिकाएं पूर्ण सक्षम अर्थात टोटीपोटेंट होती है, जो किसी भी प्रकार की कोशिका का निर्माण कर सकती है। इनके द्वारा ही जनन कोशिकाओं का निर्माण होता है। दूसरी कोलेनसाइट्स, इन कोशिकाओं में शाखान्वित कूटपाद उपस्थित रहते हैं। क्रोमोसाइट्स, इनके कोशिका द्रव्य में वर्ण की कणिकाएं पाई जाती है तथा इनमें अंगुली के समान कूटपाद पाए जाते हैं। थीजोसाइट्स, इनमें भी अंगुली के समान कूटपाद पाए जाते हैं। इनके कोशिका द्रव्य में संग्रहित खाद्य पदार्थ उपस्थित रहता है, इसलिए इनको संग्रही कोशिकाएं भी कहते हैं। स्क्लेरोब्लास्ट कोशिकाएं, ये कंटिकाओं का निर्माण करने वाली कोशिकाएं होती है। एफ, जैसा कि चित्र में एफ में दिखाई दे रहा है, जो निम्न तीन प्रकार की होती है। एक कैलिकोब्लास्ट है, दूसरा सिलिकोब्लास्ट और तीसरा स्पंजोब्लास्ट। उसके बाद में ग्रंथिल कोशिकाएं, ये स्रावण करने वाली कोशिकाएं होती है, सिक्रेटरी कोशिकाएं होती है। और जनन कोशिकाएं मेसेनकाइम में अंडाणु एवं शुक्राणु पाए जाते हैं, जिनका निर्माण आर्कियोसाइट से होता है। Thank you. बाकी का पार्ट सेकंड पार्ट में लेंगे।